Hello everyone, welcome to IFAS. तो आज के सेशन में हम कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स देखने वाले हैं जिनकी मदद से किसी भी सेट एल को एल आई या एल डी पता करना हमारे लिए आसान हो जाए। तो सबसे पहले एक बार मैं रिजल्ट देख लेते हैं हम लोग क्या है, फिर उसके एप्लीकेशंस पर जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर रिजल्ट क्या है, सबसे पहले हम एक सेट ले लेते हैं। Let S is equal to, S में कुछ एलिमेंट हैं, से एक्स वन है, एक्स टू है and so on X N दिया गया है। आर ये आपका क्या है, linearly independent set of vectors, linearly independent set of vectors from V over F. Okay, then अब यहाँ पर मैं ना एक सेट ले लेता हूँ, एक नया सेट लेता हूँ, से मैं उसको नाम दे देता हूँ कुछ टी नाम दे दिया। अब टी के अंदर मैं क्या लूँगा, ये जो एस के एलिमेंट है ना, इसके डिफरेंट डिफरेंट लीनियर कॉम्बिनेशन लूँगा। X one, X two, X N के अलग अलग लीनियर कॉम्बिनेशन लेता हूँ। तो सपोज मैंने ये ले लिया A one one X one plus A one two X two and so on plus A one N X N, ये पहला लीनियर कॉम्बिनेशन ले लिया। अब दूसरा A two one X one plus A two two X two and so on plus A two N X N, ये दूसरा लीनियर कॉम्बिनेशन। इसी तरह एमथ लीनियर कॉम्बिनेशन लेता हूँ, A M one X one plus A M two X two and so on plus A M N X N. तो यहाँ पर मैंने क्या किया, डिफरेंट डिफरेंट लीनियर कॉम्बिनेशन ले लिया एस के एलिमेंट के कितने हैं। अगर आप देखोगे इसके अंदर एक पहला लीनियर कॉम्बिनेशन, दूसरा linear combination, mth linear combination, मतलब टी के अंदर टोटल एम, एम एलिमेंट है। तो अब बात किया जाएगा, एस हमें दिया गया है कि एल आई है। अब टी एल आई मिलेगा या एल डी मिलेगा, किस पर डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है एक मैट्रिक्स पर, जहाँ पर आपको क्या करना होगा, इसको, इसको एक मैट्रिक्स के फॉर्म में लिख लीजिए, इसके कोएफिशिएंट को। तो सपोज आपने ऐसे लिख लिया, ए एक मैट्रिक्स है जहाँ पर पहले एलिमेंट का जो कोएफिशिएंट होगा या स्केलर्स जो है पहले रो में लिख दीजिए, A one one, A one two and so on, A M, A one M, A क्या है आपका A two one, A two two and so on, A two M है। इसी तरह अगर कंटिन्यू करते जाएंगे, ए एम वन, ये आपका है A M two and so on, A हमने ले लिया, ए एम एन ले लिया। तो ये आपका एक मैट्रिक्स है जिससे हमने क्या किया है, टी के अंदर जो इक्वेशन थे ना उनके ही कोएफिशिएंट लिखे हुए हैं। अब अगर इस मैट्रिक्स का रैंक, अगर ए का रैंक किसके बराबर मिलता है, इसके अंदर जितने एलिमेंट है, इसके अंदर एम एलिमेंट है, अगर ए, ए का रैंक एम के बराबर मिलता है तो आपका टी एल आई हो जाएगा। अगर ए का रैंक एम से छोटा मिलता है तो टी आपका क्या हो जाएगा, एल डी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर इसी बात को हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पर कह सकते हो देन टी इज टी, आगे कंटिन्यू करते हैं, then T is L I और L D, T is L I और L D according, according to rank of A if M और लेस देन एम और लेस देन।
less than m respectively. अगर ए का रैंक एम के बराबर मिलता है, ए का रैंक किसके बराबर मिल जाए, एम के बराबर मिल जाए तो टी आपका एल आई हो जाएगा। अगर ए का रैंक एम से छोटा मिलता है तो टी आपका एल डी हो जाएगा। यहाँ पर एम का मतलब क्या है, एम का मतलब यह है टी में कितने एलिमेंट हैं उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। अगर मान लीजिए अगर आपका मैट्रिक्स स्क्वायर बन जाए तो स्क्वायर मैट्रिक्स हो जाएगा। स्क्वायर मैट्रिक्स का रैंक एम के बराबर चाहिए आपको एल आई के लिए, मतलब एन के बराबर। तो किसी भी मैट्रिक्स का रैंक उसके ऑर्डर के बराबर कब मिलेगा, जब डिटर्मिनेंट नॉन जीरो हो जाए। तो यहाँ से आप एक ऑब्जर्वेशन भी लिख सकते हैं, अगर आपका मैट्रिक्स स्क्वायर बनता है, अगर उसका रैंक एन के बराबर आ जाता है, सॉरी डिटर्मिनेंट नॉन जीरो आता है, स्क्वायर मैट्रिक्स की बात कर रहा हूँ, तो एल आई हो जाएगा। अगर डिटर्मिनेंट जीरो आ जाएगा तो एल डी हो जाएगा। तो इसी रिजल्ट पर बेस एक नोट हम ऐड कर लेते हैं। If m is equal to n, मतलब अगर आपका मैट्रिक्स स्क्वायर बनता है तो अगर एम की वैल्यू एन के इक्वल आ जाती है तो उस केस में आप क्या कह सकते हो, तो फर्स्ट आप यहाँ पर कह सकते हो कि then T is L I, T linearly independent तभी होगा जब ए का डिटर्मिनेंट क्या हो जाए, नॉन जीरो हो जाए। और सेकंड आप कह सकते हो टी एल डी होगा, T is L D if determinant of A is equal to zero. अगर ए का डिटर्मिनेंट जीरो मिलता है तो टी आपका क्या हो जाएगा, एल डी हो जाएगा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इसके बेस पर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो चलिए एक क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। तो सपोज नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या दिया गया, let S is equal to, S एक सेट है जहाँ पर कुछ एलिमेंट है, से x one, x two, x three और एक्स फोर आपको दिया गया है। ये क्या है, is linearly independent set of vectors. ये मान लीजिए आपको क्या दिया, linearly independent set of vectors, uh, vectors from V over F. तो वी ओवर एफ एक वेक्टर स्पेस है, वहाँ उसका एक सबसेट है जो एल आई दिया गया है। देन आपको बताना है इनमें से कौन सा एल आई होगा। Then which of the following, then which of the following is और आर linearly independent. आपको बताना है इनमें से कौन सा linearly independent होगा। तो पहला ऑप्शन लिख लेते हैं। सपोज पहला सेट आपको दिया गया है, सेट क्या है, अ, से एक्स वन दिया गया है, x one, x one plus two times x two, x one minus x two plus x three, x one plus two times x two plus three times x three plus x four. पहला सेट आपको ये दिया गया है, ठीक है। दूसरा आपको क्या दिया गया है, अगर यहाँ पर बी की बात किया जाएगा तो सेट सेकंड सेट आपको बी दिया गया है। बी कुछ इस तरह है, x one plus x two plus x three है, फिर आपका है x two plus x three plus x four है, फिर आपको दिया गया x one plus x two minus x three plus x four दिया गया है, ठीक है। थर्ड सेट आपको सी क्या दिया गया, सी आपको दिया गया x one plus x two plus x three, two times x one plus three times x two plus x three, और यहाँ पर आपको दिया गया five x one plus seven x two plus x three plus x four दिया गया है, ठीक है। और लास्ट सेट आपको यहाँ पर क्या दिया गया है, डी आपको यहाँ पर दिया गया है, डी इज इक्वल टू क्या है, डी आपका है x one plus x two comma x two plus x three, x three plus x four and x four plus x one. तो ये आपको चार सेट दिए गए हैं, तो आपको बताना है इनमें से कौन सा सेट एल आई होगा, ठीक है। तो चलिए पहले इस सेट से हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला आपका सेट ए है। अगर ए को आप मैट्रिक्स में कन्वर्ट करोगे, देखो यहाँ पर एक्स वन का कोएफिशिएंट, एक्स टू का कोएफिशिएंट, एक्स थ्री का और एक्स फोर का आएगा। इसके पास देखो कितने इक्वेशन है, पहले में चार है ना, सॉरी चार एलिमेंट है, पहला एलिमेंट, दूसरा एलिमेंट, तीसरा एलिमेंट और ये चौथा एलिमेंट, चार एलिमेंट है। तो इस केस में एम की वैल्यू फोर होगी। सेकेंड इक्वेशन में तीन एलिमेंट है इसलिए एम की वैल्यू तीन होगी। थर्ड में अगर आप देखेंगे तो एक दो तीन एलिमेंट है तो एम की वैल्यू थ्री है और लास्ट में आपका एम की वैल्यू फोर है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसे मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो अगर आप मैट्रिक्स में कन्वर्ट करेंगे तो इसका मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन कैसा मिलेगा, एक्स वन बाकी सारे zero, one two zero zero, one minus one one zero और ये हो गया one two three and one, ये आपका मैट्रिक्स बन गया। अभी देखो एक स्क्वायर मैट्रिक्स है फोर क्रॉस फोर का, तो अगर आप देखेंगे ए का डिटर्मिनेंट कितना है, ए का डिटर्मिनेंट आपको टू मिल रहा है, अपर लोअर ट्रायंगुलर है, तो इसका डिटर्मिनेंट अगर नॉन जीरो है तो इसका रैंक कितना हो जाएगा, ए का रैंक आपको फोर मिलेगा जो कि एम के बराबर है। इसका मतलब आप क्या कह सकते हो, ये जो पहला सेट है ए, ये आपका क्या हो जाएगा, linearly independent. तो पहला सेट आपको यहाँ पर linearly independent मिलेगा, तो ये वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब दूसरा सेट आपका क्या है, दूसरे सेट को अगर मैं मैट्रिक्स में लिखूं B x one x two x three one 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 zero, उसके बाद आपको क्या दिया गया है two three four zero one one one, last में है वन वन माइनस वन और वन, ये आपका मैट्रिक्स दिया गया है, देखिए यही है, ठीक है। अब इस केस में एम की वैल्यू थ्री है ना, एम की वैल्यू कितनी है, थ्री है, इसका ऑर्डर कितना है, थ्री क्रॉस फोर है। अब अगर इस मैट्रिक्स का रैंक अगर आपको थ्री के इक्वल मिल जाता है तो एल आई हो जाएगा, अगर थ्री से कम मिलता है रैंक तो ये एल डी हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें रैंक फाइंड करना पड़ेगा, इसके नीचे हम जीरो कर लेते हैं, तो मतलब हम क्या करेंगे, रो टू रो थ्री में चेंजेस करेंगे, तो रो थ्री में चेंजेस करेंगे such that row three minus row वन करेंगे तो नया मैट्रिक्स आपको one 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 zero zero one one one, this minus this zero zero minus one minus one करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू और ये वन हो जाएगा, ये आपका मैट्रिक्स बन गया। तो यहाँ से आप क्लियरली देख सकते हैं इस मैट्रिक्स का जो रैंक होगा, रैंक कितना दिख रहा है, तो यहाँ पर आप कह सकते हो रैंक ऑफ बी, बी का रैंक आपको कितना मिला, तो बी का रैंक आपको यहाँ पर मिल रहा है three which is equal to M, M के इक्वल ही मिला, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, इसका मतलब ये एल आई हो जाएगा। तो दिस इम्प्लाइज दैट बी आपका क्या है, एल आई हो जाएगा, linearly independent हो जाएगा। ठीक है, तो बी आपको linearly independent मिला। सिमिलरली हम लोग क्या करते हैं, सी को भी मैट्रिक्स में लिख लेते हैं। तो आपका जो सी है one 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 zero, उसके बाद आपको क्या मिलेगा, two three one zero, two three one zero five seven one one, five seven one one. यहाँ पर भी एम की वैल्यू थ्री है, ठीक है, इस केस में भी एम की वैल्यू थ्री है क्योंकि आपका जो सी दिया गया उसके अंदर सिर्फ थ्री एलिमेंट है, तो एम की वैल्यू थ्री है। तो अब यहाँ पर हमें बताना है इसके रैंक के बारे में, तो इसका रैंक निकाल लेते हैं। सबसे पहले इसके नीचे जीरो करेंगे, मतलब हम कहाँ पे चेंजेस करेंगे, सेकेंड रो में, such that second row minus two times first row करेंगे। थर्ड रो में चेंजेस करेंगे such that third row minus five times first row करेंगे। तो अब हमें नया मैट्रिक्स कैसे मिलेगा, one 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 zero, this minus this zero, और ये हो जाएगा थ्री माइनस टू वन, और ये हो जाएगा टू माइनस वन, तो ये आपको मिलेगा one minus two minus one हो जाएगा, ये जीरो, ये जीरो हो गया। सेवन माइनस फाइव करेंगे टू, वन माइनस फाइव करेंगे माइनस फोर, और ये वन माइनस जीरो, ये आपको ये मिला। एक बार आप फिर से कर सकते हो ना, इसके नीचे भी आप जीरो बना सकते हो, इसके नीचे। तो अगर आप इसके नीचे जीरो बनाएंगे तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, तो एक्चुअली आपको रो थ्री में चेंजेस करना पड़ेगा, such that row three minus two times row two करेंगे तो हमें मैट्रिक्स मिलेगा one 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 zero zero one minus one zero zero zero, minus four plus two करेंगे तो माइनस टू होगा और ये जीरो हो गया। तो यहाँ से भी आप कह सकते हो इस मैट्रिक्स सी का जो रैंक है ये थ्री मिला, जो कि एम के बराबर ही है। इसका मतलब आपका सी भी क्या हो जाएगा, ये जो सेट सी दिया गया वो भी आपको यहाँ पर linearly independent ही मिलेगा। ठीक है, अब आपका लास्ट बचा एक्स वन एक्स टू, इसको देख लेते हैं डी। तो डी को अगर आप मैट्रिक्स में कन्वर्ट करोगे तो क्या है, एक्स वन एक्स टू, बाकी दो जीरो हो जाएंगे, फिर एक्स टू एक्स थ्री, बाकी दो zero, zero zero one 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 zero zero one, ये आपका मैट्रिक्स बन गया। अब आप चाहो तो इसका डिटर्मिनेंट निकाल लीजिए या तो आप इसका रैंक निकाल लीजिए। यहाँ पर एम की वैल्यू फोर है, अगर रैंक इस मैट्रिक्स का फोर आ जाता है तो ये सेट आपका एल आई होगा, अगर फोर से कम आता है तो एल डी हो जाता है। ठीक है, तो चलो मैं रैंक से करता हूँ। इसके नीचे मुझे जीरो करना पड़ेगा, तो इसके नीचे जीरो करने के लिए हम क्या करेंगे, रो टू में चेंजेस करेंगे सच दैट, रो फोर में, such that row four minus row one आपका नया matrix one one zero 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 one one zero, ज़ीरो ज़ीरो वन वन, ये दिस माइनस दिस ज़ीरो हो गया, ये होगा minus one, zero minus zero करेंगे तो ज़ीरो हो गया, ये वन मिला। अब फिर से आपको अब फोर्थ रो में चेंजेस करना पड़ेगा, such that fourth row plus second row कर दीजिए, तो आपका नया मैट्रिक्स क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका नया मैट्रिक्स होगा one one zero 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 one one zero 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 one one, ये हो गया ज़ीरो ज़ीरो, और यहाँ पर ऐड करेंगे तो ये वन हो जाएगा और ये वन रहेगा, ठीक है। फिर से अगर आप एक बार चेंज करेंगे तो आपका लास्ट वाला जो रो है पूरी तरह ज़ीरो हो जाएगा। मतलब अगर मैं क्या करूँ, रो फोर में चेंजेस करूँ such that row four minus row three करूँ, तो इस केस में जो मुझे नया मैट्रिक्स मिलेगा वो क्या होगा, one one zero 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 one one zero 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 one one, और ये हो जाएगा ज़ीरो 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 ज़ीरो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस मैट्रिक्स का रैंक कितना मिला, तो रैंक डी का जो है ए थ्री मिला, जो कि एम की वैल्यू यानी फोर से कम है। इसका मतलब ये वाला जो सेट दिख रहा है आपको, ये सेट कैसा हो जाएगा, ये सेट linearly dependent मिलेगा। सो दिस इम्प्लाइज दैट ये जो आपका डी है ये क्या हो जाएगा, linearly dependent हो जाएगा, ठीक है। तो आ जाते हैं क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर पहला वाला, दूसरा वाला एल आई होगा, तीसरा वाला भी एल आई होगा, और लास्ट वाला आपका जो बनेगा एल डी बनेगा। तो इस तरह आप क्या कर सकते हो, इस क्वेश्चन का यूज कर सकते हो। बस आपको ध्यान में रखना है ये जो सेट आपको दिया गया ये कैसा होना चाहिए, ये सेट आपका एल आई होना चाहिए, तो जाकर आप इस रिजल्ट को अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। तो आई होप आपको रिजल्ट समझ में आया होगा, ये रिजल्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन में इतना ही। So thank you so much.